लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट आ चुका है रिजर्व बैंक की ओर से। वो अपडेट क्या है और पूरे डिटेल्स के साथ क्या क्या सुविधा पेटीएम पर चलेगी, क्या क्या सुविधा पेटीएम पर नहीं चलेगी, 16 मार्च के बाद सारा डिटेल्स के साथ मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो का एंड तक गाइस बने रहो। पेटीएम बैंक्स के खाते में जैसे कि करंट अकाउंट हो, सेविंग्स अकाउंट हो, सारे के सारे अकाउंट पर आप विड्रॉल और डिपॉजिट नहीं कर पाएंगे। Paytm payment Bank की जो ई वॉलेट थी वो भी बंद हो चुका है। और अगर आपके पास अभी भी पेटीएम का फास्टैग है तो आपको तुरंत ही इसको बदलना पड़ेगा। और Paytm fastack पे मौजूद जो शेष राशि था वो उसका इस्तेमाल आप कर पाएंगे। Paytm payment Bank का जो ग्राहक थे वो किसी भी दूसरे अकाउंट से अपनी Paytm payment Bank पर पैसा रिसीव नहीं कर पाएंगे। और Paytm payment Bank पर मनी ट्रांसफर जैसे कि आपकी हर महीने का सैलरी और सब्सिडी नहीं आएगा। और पेटीएम पर कौन-कौन सी सुविधा जारी रहेगी वो भी आप जल्दी से जान लीजिए। अगर किसी भी कस्टमर का Paytm wallet पर पैसा पड़ा हुआ है वो उसका इस्तेमाल कर पाएगा, लेकिन नया डिपॉजिट नहीं कर पाएगा। Paytm wallet पर जितने भी पैसा होगा आप अपना दूसरे बैंक अकाउंट के खाते पे आप इसको ट्रांसफर कर पाएंगे। और पेटीएम पर जो यूपीआई सर्विसेज थे वो पहले के तरह ही चलेगा, इस पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और पेटीएम पर जैसे कि mobile recharge, electric bill, DTH का रिचार्ज और जैसे कि flight ticket, movie ticket booking, ये सब, बस टिकट बुकिंग, ये सब चलेगा, इस पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और पेटीएम का जो साउंड बॉक्स है और ईडीसी है सब कुछ पहले की तरह ही काम करते Rahenge, इसमें भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। मतलब आप पेटीएम का क्यूआर इस्तेमाल करके पेमेंट अपनी दूसरी बैंक अकाउंट पर ले पाएंगे। तो हमारा इस वीडियो में इतना ही था। पेटीएम ऐप को लेकर जो जो अपडेट था सब कुछ मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को जरूर एक लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना इसी तरह की लेटेस्ट और न्यू इन्फॉर्मेशन पाने के लिए।